जहें तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो है विंडोज 11 जो हमने इंस्टॉल किया कुछ दिर पहले आपको हम वीडियो दे चुके हैं अगली वीडियो जो हमने दी पिछरी वीडियो इसमें जो है आपको विंडोज 11 जो इंस्टॉलिंग जो है सबसे लेटेस्ट वार्ज जो आपका रहता है उसका और उसके बाद से जो एनदर सेटिंग्स होते हैं कम्प्यूटर की यहां पर कैसे हम इसका आइकन जो है लाएंगे तो उसके लिए हम इस वीडियो में आपको पूरी टोटल स्टेप बाइस्टेप जानकारी देने वाले तो वीडियो को आप इसकी मत कीजिएगा और यदि आप चैनल पर नहीं है अगर्ब सुल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यहां पर देखेंगे राइट किल्क करें गेंस शिफ्टम पर और यहां पर देखेंगे इसमें यहां पर आपको देखेंगे कुछ अलग विंडोज आपको देखने को मिल जाएगा तो यहां पर आपको आजाने के बाद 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 यहां पर इसको डिश्टाप के आइकन को आपको डिश्टाप पर ला सकते हैं तो चलिए वीडियो में बने रहें आप और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे डिश्टाप आइकन पर और उसके सामने आपके सामने ऐसा डायलाग बाक्स खुल के आ जाएगा यहाँ पर डेश्टाप आइकन का और यहाँ पर देखेंगे आपको computer मिल जाएगा control panel मिल जाएगा user profile और यहाँ पर network का मिल जाएगा आपको सब को जिसका भी आपको चाहिए आपको डेश्टाप पर उसको यहाँ से select कर और यहाँ पर इसको जो है start by करने के लिए जैसे आपको manage करने के लिए step by step की कौन सा पहले कौन सा बाद में रहे तो उसके लिए आपको right click करना है और एक बार refresh कर देना यहाँ पर आप देखेंगे आपका auto arrange हो जाएगा system यहाँ से देखेंगे आपकी पहले की जैसे पूरी तो देखेंगे selective pointer speed को आपको fast कर देना है full fast कर देंगे आपका pointer का speed जो है पहले से दुगुना speed आपको मिलेगा और यहाँ से भी बहुत चीज़े आप यहाँ से देखेंगे बहुत system में बहुत से चीज़े दिएंगे तो हम आपको आगे की setting आगे की वीडियो मनाएंगे ब कर दो